हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल फ्रेंड्स, आज की जो सिक्षन योजना है, वो हिंदी विशे की है इसमें दिनाख, जिस भी दिनाख में आप इस प्रक्राण को पढ़ाएंगे कक्षा साथ, विशे हिंदी, समय 40 मिनट लर्निंग आउटकम, बच्चे गद्य एवं पद्य की विधाओं या विशेश्टाओं के अंतर को समझते हुए आपस में चर्चा करते हैं एवं अंतर को अभिव्यक्त करते हैं बच्चे पढ़े गए गद्य एवं पद्य अंशो का भावार्थ अपने शब्दों में लिखते हैं प्रक्रण, वर्दान, मागूंगा नहीं साहिक सामगरी, पाठ्य पुस्तप, शामपर, चौप, तस्टर, दिख्षा एप पर उपलग्द सामगरी सीखने सिखाने की प्रक्रियाएं, सिक्षन के प्राण में बच्चों के पूर व्यान का पता लगाने के लिए सिक्षब उनसे सामानने बादचीत करेंगे, तदा कुछ प्रशन पूछेंगे जैसे कि बच्चो पहले के समय में किसी के गलत कार करने पर रिशी मुनी क्या देते थे अभिशाप का विलोम शब्द क्या होता है बच्चो हमें इश्वर से अपनी पूजा या अर्चना के बदले क्या नहीं मांगना चाहिए यह बच्चो के लिए विचारात्मक प्रश्न होगा । सिख्षन के दौरान शिख्षक छात्रों को बताएंगे कि आज हम वरदान मांगोंगा नहीं नामक कविता का अध्यन करेंगे इस कविता के रचियता, शिरी, शिव, मंगल, सिंग, सुमन जी हैं इस कविता में कभी कर्तवे पर डटे रहने का संदेश देते हैं वे बर्दान को अच्छा नहीं समझते हैं इसकी अबधी होगी 25 मिनट यह हार डैश डैश मांगूंगा नहीं सिक्षक उचिस्वर ले ताल एवं हाव भाव के साथ कविता का वाचन करेंगे तथा उसका हिंदी भावात बच्चों को बताएंगे सिक्षक छात्रों को कविता में आए तुकांत शब्दों की जानकारी देंगे सिक्षक बताएंगे कि कवि कहता है कि मैं जीवन रूपी महासमर में अपने को तिल तिल मिटा दूंगा लेकिन दया के भीक दही मागूंगा और ना किसी से वर्दान ही प्राप्त करूंगा कवि को सुख दायक इसमृतियों वाला समय तथा असफलता के कस्ट दायक शन दोनों ही प्रियें हैं कवि के लिए हार जीत दोनों बराबर हैं कवि कहता है कि संगर्ष के मार्ग में मुझे हार जीत जो भी मिलती है मैं उसे ही सही मानूंगा लेकिन किसी से वर्दान प्राप्त नहीं करूंगा इसके पस्चाथ सिक्षक छात्रों से पार्थ में आए कठिन शब्दों के अर्थ लिखने के लिए कहेंगे सिक्षक कठिन शब्द अर्थों को शामपट पर लिखेंगे शामपट का रहे शब्दात महा संग्राम महान संगर्ष या जीवन में आने वाली कठिनाईयों से लड़ने का भाव प्रहर पहर या एक दिन का आठवा भाग ताप कस्ट अभिशाप शाप या बद्दुआ सिक्षक छात्रों को दीक्षाइब पर कविता से समन्दी वीडियो दिखाएंगे तथा कविता का सास्वर अनुकरन वाचन करवाएंगे उसके बाद है प्रदत ग्रहकार है निमने प्रिश्णों के उत्तर दीजिए निमने पंक्तियों का भावस पस्ट कीजिए कवि तिल तिल मिट जाने के बाद भी किस बात के लिए तयार नहीं है संगर्ष पत पर चलते हुए कवि का संकल्प क्या है करतावे पत के विशेय में कवि का द्रण संकल्प क्या है कविता में जीवन को महा संगराम क्यों कहा गया है वीडियो में बने रहने के लिए साथियों आपका बहुत बहुत धन्यवाद चलिए मिलते हैं अंगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार